सुप्रभात बच्चों, आज हम आपको हिंदी व्याकरण से पाठ नौ क्रिया के बारे में पढ़ाएँगे। ठीक है बच्चों, देखिए यहाँ पर आपको कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं। मोर नाच रहा है, पक्षी उड़ रहे हैं, शिफाली सो रही है, प्रेम पढ़ रहा है। तो देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा है कि यहाँ पर हर कोई कुछ ना कुछ क्रिया कर रहा है। मोर नाच रहा है तो मोर का नाचना यहाँ पर क्या है? क्रिया। पक्षी उड़ रहे हैं तो पक्षी का उड़ना यहाँ पर क्या है? क्रिया। शिफाली सो रही है, शिफाली का सोना यहाँ पर क्या है? क्रिया। प्रेम पढ़ रहा है, प्रेम का पढ़ना यहाँ पर क्या है? क्रिया। यहाँ पर हर कोई कुछ ना कुछ क्रिया कर रहा है। नाच रहा है, उड़ रहे हैं, सो रही है, पढ़ रहा है, ये सभी शब्द ये सभी शब्द क्या हैं बच्चों? क्रिया। देखिए नाचना, उड़ना, सोना, पढ़ना आदि सब काम है, मतलब क्रिया है। तो चलिए अब हम आपको क्रिया की परिभाषा बताते हैं कि क्रिया हम किसे कहते हैं। जिन शब्दों से किसी कार्य का करना या होना प्रकट होता है उन्हें क्रिया कहते हैं। ठीक है बच्चों, कि हम जब कोई भी काम करते हैं तो उसमें क्रिया होती है। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर बच्चों क्रिया के भेद, क्रिया के दो भेद होते हैं। पहला है आपका अकर्मक क्रिया, दूसरा है आपका सकर्मक क्रिया। ठीक है, तो बच्चों देखिए पहला है आपका अकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं के कार्य और फल दोनों कर्ता में ही रहें उन्हें अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे चिड़िया उड़ती है, उमा नाचती है। तो बच्चों देखो यहाँ पर कार्य और फल दोनों कर्ता में ही हैं। इसका मतलब चिड़िया और उमा यह दोनों क्या हैं हमारे? क्रिया हैं। ठीक है, इन वाक्यों में फल और कर्म दोनों चिड़िया और उमा में ही हैं, इनमें फल कर्म पर नहीं पड़ता। ठीक है बच्चों, दूसरा है आपका सकर्मक क्रिया। जिन क्रियाओं का फल कर्ता की अपेक्षा कर्म पर पड़ता है उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी कि जिसमें देखिए कि कर्ता और कर्म दोनों पाए जाते हैं। देखिए यहाँ पर राहुल पेन से पत्र लिखता है, तो राहुल क्या कर रहा है? पत्र लिख रहा है, पर किससे, किसकी सहायता से लिख रहा है? पेन की सहायता से। दूसरा देखिए, बच्चे क्रिकेट खेल रहे हैं, तो बच्चे खेल रहे हैं, पर क्या खेल रहे हैं? क्रिकेट। तो यहाँ पर क्या होता है बच्चों? कर्ता की अपेक्षा कर्म पर पड़ता है। ठीक है, क्रियाओं का फल कर्ता की अपेक्षा कर्म पर पड़ता है, उन्हें हम क्या बोलते हैं? सकर्मक क्रिया। देखिए यहाँ पर इन वाक्यों में राहुल, बच्चे कर्ता है। कर्ता कौन है यहाँ पर? राहुल और बच्चे कर्ता है। ठीक है, पेन और क्रिकेट कर्म है, इसलिए ये सकर्मक क्रियाएं हैं। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट अगला है आपका धातु। धातु किसे कहते हैं हम? क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं। ठीक है, क्रिया का जो मूल रूप होता है, यानी कि कोई भी वाक्य, जो वाक्य होता है उसमें हम क्या काम कर रहे हैं उसको हम धातु बोलते हैं। जैसे कि पढ़, लिख, रो, हंस, गा, चल, ये सब क्या है आपके धातु। देखिए यहाँ पर आपका अगला टॉपिक है आपका क्रिया बनाना। क्रिया को हम कैसे बनाते हैं? सकर्मक क्रिया तथा अकर्मक क्रिया दोनों क्रियाएं धातुओं से बनती हैं। ठीक है, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया दोनों किससे मिलकर बनती हैं बच्चों? धातुओं से मिलकर बनती है। अब देखिए यहाँ पर आपको एक सारणी दी है, तो देखते हैं हम यहाँ पे। देखिए धातु, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। ठीक है, तो देखिए धातु यहाँ पर क्या है? पढ़, और इसी को अगर हम अकर्मक क्रिया में बोलेंगे तो पढ़ना, सकर्मक क्रिया में पढ़ाना। धातु पढ़, अकर्मक क्रिया पढ़ना, सकर्मक क्रिया पढ़ाना। दूसरे नंबर पर है आपका धातु क्या है? लिख। अकर्मक क्रिया में क्या होगा? लिखना। सकर्मक क्रिया में लिखाना। थर्ड नंबर पर है आपका धातु क्या है हमारा? रो। अकर्मक क्रिया में हो जाएगा रोना, सकर्मक क्रिया में रुलाना। चौथे नंबर पर है बच्चों आपका हंस, धातु आपका है हंस। अकर्मक क्रिया में हो जाएगा हंसना, सकर्मक क्रिया में हंसाना। पांचवें नंबर पर है आपका धातु क्या है? गा। अकर्मक क्रिया में हो जाएगा आपका गाना और सकर्मक क्रिया में गवाना। छठे नंबर पर है आपका धातु चल। अकर्मक क्रिया में चलना, चल हो जाएगा चलना, सकर्मक क्रिया में चलाना। ठीक है बच्चों, इसके बाद आप देखिए यहाँ पर आपका अभ्यास कार्य है, ठीक है। तो चलिए ये देखते हैं। देखिए आपका बच्चों दूसरा जो प्रश्न है आपका उसमें दिया है, निम्न चित्रों को देखकर उनके नीचे क्रिया लिखिए। ठीक है, तो बच्चों देखो यहाँ पर कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं, खेल रहे हैं, तो इसमें क्रिया क्या हो जाएगी, खेलना। ठीक है, दूसरे नंबर पर है बच्चा क्या कर रहा है, रो रहा है, तो क्रिया है रोना। उसके बाद है बच्चों आपका तीसरे नंबर पर है लिखना। ठीक है, उसके बाद है देखिए आपका बच्चों चौथे नंबर पर है बच्चा क्या कर रहा है, तैर रहा है, तो क्रिया क्या हो जाएगी इसमें, तैरना। नेक्स्ट है आपका बच्ची है क्या कर रही, चढ़ रही है, सीढ़ियों पर चढ़ रही है, तो इसमें क्रिया हो जाएगी आपकी चढ़ना। अंतिम है आपका बच्चा क्या कर रहा है, पढ़ रहा है, तो यहाँ पर आपकी क्रिया होगी पढ़ना। ठीक है बच्चों, आप अब देखिए आप प्रश्न नंबर तीन, निम्न वाक्यों से क्रिया शब्द अलग लिखिए। तो इसमें पहला है आपका हिरण दौड़ता है, क्रिया क्या होगी इसमें, दौड़ता है। दूसरे नंबर पर है आपका अरुण रोता है, इसमें क्रिया है आपकी रोता है। ठीक है, और आपका तीसरे नंबर पर है रेखा गीत गाती है, तो इसमें आपकी क्रिया क्या होगी, गाती है। चौथा नंबर है आपका माँ खाना बनाती है, तो इसमें क्रिया है आपकी बनाती है। बच्चों अब देखिए आपका आता है प्रश्न नंबर चार। प्रश्न नंबर चार में है आपका निम्नलिखित क्रियाओं का प्रयोग कर वाक्य बनाइए। तो इसमें पहला वाक्य है बच्चों आपका कूदना। ठीक है, तो कूदना से हम वाक्य बनाएंगे, रोज सवेरे रस्सी से कूदना अच्छा होता है। ठीक है, दूसरा नंबर है आपका नहाना, तो हमें प्रतिदिन नहाना चाहिए। तीसरा नंबर है आपका पीना, दूध पीना सेहत के लिए अच्छा होता है। चौथा नंबर है बच्चों आपका लिखना, हमेशा स्वच्छ एवं सुंदर लिखना चाहिए। ठीक है बच्चों, तो अब आपको क्या करना है, ये अभ्यास कार्य अपनी हिंदी व्याकरण की कॉपी में लिखना है और मुझे चेक कराने के लिए भेजना है। ठीक है बच्चों, धन्यवाद।